हाँ तो दोस्तों जो हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं उसके आगे देखते हैं। कह रहा है कि minimum grade of the concrete किसके लिए, design RCC water tank. RCC water tank की जो के लिए जो मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट होती है कितनी होती है, तो हमने इससे पहले भी बताया है। आरसीसी वाटर टैंक की डिज़ाइन जो होती है वो एम थर्टी लिया जाता है। कितना होता है, एम थर्टी लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन दिया कह रहा है राइज एंड ट्रेड, क्या दिया है, rise and tread of staircase दिया हुआ है, कितना है, एक सौ पचास एम दिया हुआ है और ढाई सौ एम दिया है, मतलब राइज एक सौ पचास एम है और ट्रेड कितना है, ढाई सौ एम एम दिया दिया गया है। अगला दिया है weight of the slab on slope, कह रहा है weight of the slab on slope कितना है, five kilo newton per metre square दिया है। तो कह रहा है डेड लोड, डेड वेट बताना है, dead weight of horizontal area कितना हो जाएगा, तो हॉरिजॉन्टल एरिया का डेड वेट कितना होगा ये देखते हैं पहले। फार्मूला, फार्मूला होता है आपका डब्ल्यू डी बराबर डब्ल्यू डी बराबर डब्ल्यू डैश कोष्टक में अंडर रूट में आर का स्क्वायर प्लस टी का स्क्वायर अपान में हो जाएगा टी, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, डब्ल्यू डैश यहाँ पे पाँच दिया हुआ था, आर कितना दिया था एक सौ पचास एम एम दिया हुआ था, टी कितना दिया था ढाई सौ दिया हुआ था। इनको हल कर लेंगे तो five point eight three kilo newton per metre square answer आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए economical depth of the plate girder के लिए दिया है, क्या होता है, compressive member are always based on the function of their depth और the depth at which the weight of the girder is minimum, तो क्या कहलाएगा, इकोनॉमिकल डेप्थ कहलाता है। मतलब कह रहा है कि द डेप्थ एट विच, वह डेप्थ जिस पर वेट ऑफ द गर्डर जो होता है मिनिमम होता है उसको हम इकोनॉमिकल डेप्थ कहते हैं, ठीक है। और रिवेट प्लेट गर्डर कह रहा है रिवेटेड प्लेट गर्डर के लिए जो डी होती है उसकी वैल्यू होती है one point one under root में M upon B sigma B into T W होता है, ठीक है। और वे, वेल्डेड प्लेट गर्डर के लिए जो होता है डी की वैल्यू फाइव पॉइंट थ्री होती है, five point three under root में M upon sigma B into T W होता है। अब सिग्मा बी क्या है, सिग्मा बी जो होता है परमिएबल बेंडिंग स्ट्रेस होता है, ठीक है, परमिएबल बेंडिंग स्ट्रेस होता है। अगर डेप्थ ऑफ द गर्डर जो है वो सात सौ पचास एम एम से कम है, हाँ, depth of the girder is less than seven five zero यानी सात सौ पचास एम एम से डेप्थ ऑफ द गर्डर कम है तो उसको क्या कहते हैं, उसको शालो डेप्थ गर्डर कहते हैं। और अगर डेप्थ ऑफ द गर्डर जो है वो सात सौ एम एम से अधिक है तो उसको डीप प्लेट गर्डर कहते हैं, ठीक है। Economical depth of the plate girder correspond to minimum weight, economical depth of the plate girder जो होता है वो करस्पॉन्डिंग टू मिनिमम वेट माना जाता है, ठीक है। उसके बाद I S, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका हो जाता है, इंपॉर्टेंट लाइन है, पहले समझिए इसको। कह रहा है, कह रहा है कि I S आठ सौ दो हज़ार सात के अनुसार for the column restrained against the both rotation and translation at one end and restrained only against the translation but free to rotate and other end, तो डिजाइन वैल्यू जो इफेक्टिव लेंथ की आएगी कितनी हो जाएगी, पॉइंट एट हो जाएगी। तो यहाँ पे हम आपको सारणी दिखा रहे हैं, देखिए ये वन एंड लिखा है, अदर एंड लिखा है, ठीक है, वन एंड है, अदर एंड है, और वन एंड में आपका ट्रांसलेशन रोटेशन दिया गया है और वन एंड का ट्रांसलेशन रोटेशन दिया गया है। समझिए कि वन एंड में अगर ट्रांसलेशन और रोटेशन रिस्ट्रेंड है, ट्रांसलेशन भी रिस्ट्रेंड है, रोटेशन भी रिस्ट्रेंड है, ठीक है। और अदर एंड में क्या है, ट्रांसलेशन और रोटेशन जो है ये दोनों क्या है, फ्री हैं। तो ऐसी कंडीशन में जो इफेक्टिव लेंथ निकल के आता है वो आपका टू एल हो जाता है। कितना होता है, टू एल हो जाता है। समझिए वन इंड में दोनों रिस्ट्रेंड हैं, अदर इंड में दोनों क्या हैं, फ्री हैं, तो क्या हो जाएगा, टू एल हो जाएगा। और अब दूसरे वाला कंडीशन क्या है, इसको देखिए कि दूसरे वाले कंडीशन में क्या है कि वन इंड जो है उसमें ट्रांसलेशन जो है वो रिस्ट्रेंड है और रोटेशन फ्री है। समझिए ट्रांसलेशन क्या है, वो रिस्ट्रेंड है, रोटेशन क्या है, फ्री है। और अदर इंड में जो ट्रांसलेशन है वो फ्री है और रोटेशन रिस्ट्रेंड है, तब भी ऐसे कंडीशन में जो इफेक्टिव लेंथ निकल के आता है वो आपका टू एल हो जाएगा। ठीक है, ऐसे दोनों कंडीशन में आपका टू एल हो जाएगा। तीसरी कंडीशन ये कह रहा है कि एक इंड यानी वन इंड में जो ट्रांसलेशन है वो रिस्ट्रेंड है और रोटेशन फ्री है, मतलब दूसरे वाली कंडीशन जैसी है कि ट्रांसलेशन रिस्ट्रेंड है और, और रोटेशन क्या है, फ्री है। और अदर इंड में क्या है कि ट्रांसलेशन जो है वो रिस्ट्रेंड हो गया और रोटेशन जो है फ्री हो गया, मतलब जो पहले कंडीशन है वही कंडीशन दूसरे में है। ठीक है, यानी पहले इंड में जो कंडीशन है वही कंडीशन दूसरे इंड में हो गया, तो ऐसी कंडीशन में इफेक्टिव लेंथ निकल के आता है आपका वन एल, कितना होता है, वन पॉइंट जीरो एल हो जाता है। ठीक है, अब वो वन इंड में, वन इंड में ट्रांसलेशन क्या है आपका रिस्ट्रेंड है और क्या बोलते हैं आपका ट्रांसलेशन के साथ साथ आपका रोटेशन भी, ये दोनों रिस्ट्रेंड है। पहले इंड में यानी एक इंड में क्या है आपका ट्रांसलेशन भी रिस्ट्रेंड है और रोटेशन भी रिस्ट्रेंड है, लेकिन अदर इंड में क्या है ट्रांसलेशन फ्री है और रोटेशन जो है वो रिस्ट्रेंड है। ऐसे कंडीशन में इफेक्टिव लेंथ आपका वन पॉइंट टू एल निकल के आता है। ठीक है, अगली, अगला आपका दिया हुआ है कि अगर ट्रांसलेशन और रोटेशन दोनों पहले इंड में रिस्ट्रेंड हैं और दूसरे इंड में क्या होता है कि आपका ट्रांसलेशन रिस्ट्रेंड है और रोटेशन फ्री है, तो ऐसे कंडीशन में आपका effective length point eight L निकल के आता है। ठीक है, उसके बाद क्या दिया है, लास्ट आपका ऑप्शन है कि आपका वन इंड के ट्रांसलेशन और क्या बोलते हैं आपका ट्रांसलेशन हो गया है और रोटेशन, ये दोनों रिस्ट्रेंड हैं और दूसरे कंडीशन का भी ट्रांसलेशन और क्या बोलते हैं आपका रोटेशन दोनों रिस्ट्रेंड है, तो ऐसी कंडीशन में आपका जो इफेक्टिव लेंथ आता है वो point six five into L हो जाता है। तो ये आपकी सारणी हमको लग रहा है हमने बहुत अच्छे समझा दिया है, इसको आप याद कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला दिया है इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस दिया है फिलेट वेल्ड में, के अगर दिया गया है कितना, के जो होता है वो K times the size of the weld है और फॉर सत्तर डिग्री के लिए पूछ रहा है, अगर सत्तर डिग्री एंगल के लिए फ्यूजन मतलब फ्यूजन फेस के लिए के की वैल्यू पूछ रहा है तो पॉइंट सेवन होता है। यहाँ पे एक सारणी होगी, हाँ ये सारणी है, सारणी दिया गया है, इसको आप याद कर लीजिएगा कि साठ से नब्बे तक जो है के की वैल्यू पॉइंट सेवन होती है, इक्यानवे से सौ तक जो वैल्यू होती है पॉइंट सिक्स फाइव होती है, एक सौ एक से एक सौ छः तक वैल्यू जो होती है पॉइंट सिक्स होती है, एक सौ सात से एक सौ तेरह तक वैल्यू जो होती है पॉइंट फाइव फाइव होती है, एक सौ चौदह से एक सौ बीस तक जो वैल्यू होती है पॉइंट फाइव होती है।
ये सारणी आपको जितना जल्दी हो सके उसको याद कर लीजिएगा। साठ से नब्बे तक पॉइंट सिक्स पॉइंट सेवन हो गया, इक्यानवे से सौ तक पॉइंट सिक्स फाइव हो गया, एक सौ एक से एक सौ छः तक पॉइंट सिक्स हो गया, एक सौ सात से एक सौ तेरह तक पॉइंट फाइव फाइव हो गया, एक सौ चौदह से एक सौ बीस तक पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। सारणी अच्छी है, याद कर लीजिएगा। अगला दिया है क्या कि कह रहा है cross section which may developed plastic stress distribution fully but does not have adequate ductility is classified as compact कहलाता है। कंपैक्ट की डिफिनीशन ही होती है कि cross section which may develop plastic stress distribution fully but does not have adequate ductility is classified as compact कहलाती है, ठीक है। अगला दिया हुआ है क्या आपका लिस्ट वन को लिस्ट सेकंड के साथ मिलाना है, ठीक है। लिस्ट वन को लिस्ट सेकंड के साथ मिलाना है। पहला क्या दिया है, ट्रांसवर्स स्टिफनर दिया है, तो ट्रांसवर्स स्टिफनर का तीसरा कॉलम हो जाएगा। ट्रांसवर्स स्टिफनर का वर्टिकल अलांग द स्पाइन होता है। क्या होता है, वर्टिकल अलांग द स्पाइन होता है। अगर आपसे कहें कि वर्टिकल अलांग द स्पाइन क्या होगा, तो ट्रांसवर्स स्टिफनर कहलाएगा। हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स क्या होते हैं ये समझिए, तो हॉरिजॉन्टल स्टिफनर का चौथा हो जाएगा longitudinally in the compression zone हो जाता है। हॉरिजॉन्टल स्टिफनर क्या होता है, longitudinally in the compression zone हो गया है। और इंड बियरिंग स्टिफनर क्या होता है, तो इंड बियरिंग स्टिफनर लग ही रहा है सपोर्ट्स पर होगा, तो बात सही है आपका। इंड बियरिंग स्टिफनर जो होता है वो एट द सपोर्ट्स होता है, और लोड बियरिंग स्टिफनर क्या होता है, अंडर द कंसनट्रेटेड लोड होता है। तो याद रखिएगा ट्रांसवर्स स्टिफनर जो होते हैं वर्टिकल अलांग द स्पाइन होता है, और लोड हॉरिजॉन्टल स्टिफनर क्या होता है, longitudinal in the compression zone होता है, और इंड बियरिंग स्टिफनर जो होता है सपोर्ट्स होता है, और लोड बियरिंग स्टिफनर क्या होता है, अंडर द कंसनट्रेटेड लोड होता है, ठीक है। तो ये आपका ये हो जाएगा। यहाँ पे डिफेक्ट दिए गए हैं, कह रहा है क्या कि difference type of the sex दिया गया है। स्टार सेक्स क्या होता है, स्टार सेक्स जो होता है, this type of the sex star starts propagating from the bark, यानी बार्क मतलब छाल होता है, तो छाल, छाल से स्टार होता, छाल से स्टार होता है toward the sapwood and sometimes even toward the heartwood along the line of the medullary ridge. Crack are wider होते हैं आउटर ईस्ट, मतलब समझिए सीधी सी बात, बस यही लाइन जो लिखा है नीचे वाला ना, ये इंपॉर्टेंट है कि क्रैक्स जो होते हैं आर वाइडर होते हैं कहाँ पर, आउटर ईस्ट पर। आउटर ईस्ट पर जो है क्रैक वाइडर होते हैं और मतलब आर बार कह सकते हैं। और नैरो क्या होता है, नैरो होता है इनसाइड में। मतलब समझिए स्टार से किसको कहते हैं, स्टार से मतलब जो है एक डिफेक्ट होता है, आप जानते ही होंगे। तो ये क्या होता है कि आउटर ईस्ट पर जो है इसका जो डिफेक्ट होता है वो वाइडर होता है और इनर साइड में, इन साइड में क्या होता है, नैरो होता है, ठीक है। और रिंग, रिंग से क्या होता है, रिंग से क्या होता है, व्हेन द क्रैक जो है separated the inner ring completely, मतलब कह रहा है कि जब हमारा क्रैक होता है, देखिए फिगर से देखिए कि कह रहा है जब हमारा क्रैक जो होता है वो इनर रिंग पर जो है कम्प्लीटली रूप से जो है क्रैक सेपरेट करने लगता है, तो उसको हम रिंग से कहते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्या दिया है, उसके बाद हेयर सेक दिया हुआ है। तो हर्ट सेक क्या होता है, तो हर्ट सेक जो होता है start propagating with the pith, यानी ये क्या होता है, पिथ से स्टार्ट होता है और कहाँ पे सैपुट की तरफ जाता है along the line of the medullary ridge. उसके बाद कह रहा है shrinking, shrinkage of interior part of timber case this crack, मतलब क्या होता है, हेयर सेक में क्या होता है कि इनर साइड में क्या होता है आपका वाइडर हो जाता है, इनर साइड में जो इसमें क्रैक होता है वो वाइडर हो जाता है और इन आउटर साइड में जो होता है वो कम हो जाता है, ठीक है, उसको हार्ड सेक कहते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपका एक दिया हुआ है सारणी, उसको देखते हैं। कह रहा है डीपीसी और सीमेंट कंक्रीट में एक अनुपात दो रखा जाता है, समझ रहे हैं, डीपीसी और सीमेंट कंक्रीट में जो है सीमेंट मोर्टार का रेशियो जो होता है एक अनुपात दो होता है। आरसीसी जनरल आरसीसी वर्क में जैसे लिंटर हो गया, पिलर हो गया, स्लैब हो गया, इन सब में एक अनुपात तीन रखते हैं। प्लास्टर में एक अनुपात तीन से एक अनुपात चार रखते हैं। पॉइंटिंग में एक अनुपात एक से एक अनुपात दो रखते हैं। और क्या है आपका रेनफोर्स ब्रिक वर्क में एक अनुपात तीन रखा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ये आपकी सारणी एक और दी गई है, सारणी में क्या दिया है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, क्या दिया, कह रहा है potash lead glass, potash lead glass को फ्लिंट ग्लास भी कहते हैं। इसमें कंस्टिट्यूएंट कौन कौन से होते हैं, फ्यूजन ऑफ सिलिका होता है, पोटास होता है और लेड होता है, ठीक है। सोडा लाइम ग्लास में क्या होता है, सोडा ऐश ग्लास होता है, विंडो होता है, ग्ला, विंडो ग्लास होता है, ठीक है। सोडा लाइम ग्लास को विंडो ऐश ग्लास या सोडा ऐश ग्लास या विंडो ग्लास भी कहते हैं। इसमें फ्यूजन ऑफ सिलिका होता है, लाइम होता है, लाइम सोडा होता है और एलुमिना होता है, ठीक है। बोतल ग्लास को कॉमन ग्लास भी कहते हैं। इसमें फ्यूजन क्या बोलते हैं, कंपोनेंट या कौन कौन से होते हैं, तो सोडियम सिलिकेट होता है, कैल्शियम सिलिकेट होता है, आयरन सिलिकेट होता है। अगला क्या दिया, बोरोसिलिकेट बोतल को जो है पायरक्स, पायरेक्स, पायरेक्स ग्लास भी कहते हैं। बोरोसिलिकेट बोतल को जो है पायरेक्स ग्लास भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, fusion, fusion of the silica होता है, बोराक्स होता है, लाइम और क्या बोलते हैं, फील्ड, फील्ड स्पार होता है, ठीक है। उसके बाद यह calcination of the pure lime क्या कहलाता है, calcination of the pure lime जो होता है वो क्विक लाइम कहलाता है। उसके बाद ये आप याद रख लीजिएगा कि सी ए सी ओ थ्री जो होता है वो हीट करते हैं तो सी ए ओ बनता है plus C O two carbon dioxide बनता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, strength of the any timber is the highest in the direction of, कह रहा है strength of the any timber is the highest, parallel वाली कंडीशन है ये, ठीक है। पैरेलल वाले में जीरो डिग्री होता है ऑफ द ग्रेन, तो क्या होता है, strength of the any timber in the highest in the direction होता है and angle of zero degree are grain या पैरेलल टू द ग्रेन होता है, ठीक है। ये हो गया आपका। उसके बाद क्या दिया है, ये आपका इंपॉर्टेंट दिया हुआ है कि सेल्फ कंपैक्टेड, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, फिर से देख लेते हैं कि सेल्फ कंपैक्टेड कंक्रीट का जो है यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी दी गई है, उनको पढ़ना है हमको। कह रहा है वाटर पाउडर का जो रेशियो होता है पॉइंट एट से वन होता है, अभी हमने पढ़ा था, इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ा हुआ है। टोटल पाउडर कंटेंट जो होता है 160 से लेकर 240 लीटर लिया जाता है लीटर में, और केजी में बात करें तो 400 से 600 केजी पर मीटर क्यूब होता है। सैंड कंटेंट की मात्रा अड़तीस परसेंट होती है मोर्टार वॉल्यूम के, टोटल मोर्टार वॉल्यूम की जो है थर्टी एट परसेंट रखा जाता है। और अगला दिया है कि आपका कोर्स एग्रीगेट कंटेंट Should normally रखा जाता है कितना, अट्ठाईस से पैंतीस परसेंट होता है वॉल्यूम ऑफ द मिक्स का। उसके बाद वाटर सीमेंट रेशियो सिलेक्ट किया जाता है based on the strength, strength पर रिक्वायर मतलब स्ट्रेंथ रिक्वायर पर बेस्ड होता है। इन द एनी केस, किसी भी केस में जो है वाटर कंटेंट जो है वो 200 लीटर पर मीटर क्यूब से अधिक नहीं होना चाहिए। तो ये हो गया आपका, यहाँ से आपका वीडियो खत्म होता है। थैंक यू, धन्यवाद।